हेलो गाइस इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको Motorola Edge 20 Pro की फुल स्पैसिफिकेशन की इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ तो वीडियो को एंट तक जरूर देखेगा क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि ये फोन आपको लेना चाहिए या नहीं सबसे पहले बात करें डिस्प्ले की तो Motorola Edge 20 Pro में आपको 6.7 इंच की Full HD Plus 144Hz refresh rate वाली Super AMOLED HDR 10 Plus डिस्प्ले 20 to 9 aspect ratio के साथ देखने को मिलती है और इसकी स्क्रीन का resolution 2400 x 1080 है यहाँ पर आपको डिस्प्ले बहुत अच्छी दी गई है कैमरा की बात करें तो Motorola Edge 20 Pro के back side में triple camera setup देखने को मिलता है जिसमें आपको primary sensor 108MP का मिलता है F1.9 aperture के साथ 16MP का ultra wide lens देखने को मिलता है F2.2 aperture के साथ और 8MP का telephoto lens देखने को मिलता है F3.4 aperture के साथ और telephoto lens में आपको OIS का support भी देखने को मिलता है फ्रंट में आपको 32MP का selfie camera F2.3 aperture के साथ देखने को मिलता है तो यहाँ पर camera hardware काफी अच्छा दिया गया है प्रोसेसर की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको Snapdragon 870 processor मिलता है जो की 7nm के architecture पे बनाए और यह एक 5G processor है तो इसमें आपको अच्छी gaming performance के साथ अच्छी battery efficiency देखने को मिलेगी बैटरी की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको 4500 mAh की बैटरी 30W fast charging के साथ देखने को मिलती है memory variants की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको 8 plus 128 का single ही variant देखने को मिलता है इसमें आपको UFS 3.1 का भी support देखने को मिलता है लेकिन इसमें SD card का slot आपको देखने को नहीं मिलेगा operating system की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको stock Android Android 11 के साथ देखने को मिलता है other features की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको USB Type-C 3.1 port, 2 SIM slot, Bluetooth 5.1, Wi-Fi 6, GPS और NFC का support देखने को मिलता है security की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको side mounted fingerprint scanner और face unlock देखने को मिलता है colors की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको iridescent cloud और midnight sky जैसे दो colors देखने को मिलते है network connectivity की बात करें तो Motorola H20 Pro में आपको 5G के 11 band देखने को मिलते है pricing की बात करें तो Motorola H20 Pro के 8 plus 128 के variant का price 36,999 रुपीज देखने को मिलता है इसके अलाबा इस phone को आप 3rd October से Flipkart के Big Billion Day Sale में pre-order कर सकते हैं final conclusion की बात करें तो Motorola H20 Pro का price के हिसाब से जो hardware specification है वो काफी अच्छी दी गई है तो इस phone को आप 37,000 रुपीज में consider कर सकते हैं तो 37,000 रुपीज के price में Motorola H20 Pro आपको कैसा लगा आप नीचे comment section में बता सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को like और अपने दोस्तों तक share जरूर कर दीजेगा आगे ऐसी technology की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा thanks for watching this video, मिलते हैं हमारे next video में झाल झाल झाल